बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम जी। आज के लेक्चर में हम देखने वाले हैं Convolutional Neural Network क्या होते हैं। हमने बेसिकली सिंपल न्यूरल नेटवर्क को पहले देखा है और उनको बनाया भी है। स्टार्ट मैं वहीं से करूंगा कि सिंपल न्यूरल नेटवर्क के अंदर डिफरेंट किस्म की क्लासिफिकेशन कैसी होती है, फिर उससे आगे हम Convolutional Neural Network की तरफ जाएंगे। हमने बिल्कुल ही सिंपल एग्जांपल देखी थी पिछले data के अंदर कि हमने रिग्रेशन की प्रॉब्लम को करके देखा, फिर आन मैंने आपको रिग्रेशन का बाद एक क्लासिफिकेशन का भी एक एल्गोरिथम दिखाया था। मैं इनको ज़रा सा शो करवा के सिर्फ आपकी असाइनमेंट जो थी उसको थोड़ा सा आपको रिजल्ट दिखा के फिर हम आगे मूव करेंगे। तो Convolutional Neural Network से पहले हमारे पास जो बेसिक न्यूरल नेटवर्क है रिग्रेशन के बाद वही क्लासिफिकेशन के अंदर भी हम यूज़ कर सकते हैं। मेरे पास पूरी नोटबुक बनी हुई है और होपफुली जब आप इस पर काम करते हैं तो आपके पास क्लासिफिकेशन का काम जो है वो भी इसी तरीके से आ जाएगा जैसे हमने रिग्रेशन पे काम किया था। So this is how it works. ये आपके पास एक फीड फॉरवर्ड न्यूरल नेटवर्क है बेसिकली, और उसकी बेस पे हमने फिर बाद में एम एम एल पी भी यूज़ किया, मल्टी लेयर परसेप्ट्रॉन्स वगैरह। उनको यूज़ करने के बाद यहाँ पे हमने लास्ट टाइम रिग्रेशन की एक प्रॉब्लम की थी। रिग्रेशन की प्रॉब्लम में हमने क्या देखा था, हमने ये सारी की सारी हमारी लाइब्रेरीज इंपोर्ट की थी, टिप्स का data किया, फिर हमने उसको इनकोड किया। इनकोड करने के बाद हम अब बाइनरी क्लासिफिकेशन में data के मीडियन के ऊपर वाली चीजों को बोलेंगे कि महंगा बिल है किसी का, किसी को कहेंगे कि सस्ता बिल है। मतलब सेंटर से टोटल बिल का काटा और दो डिवाइड हिस्सों में डिवाइड कर दिया बाइनरी क्लास बनाने के लिए। तो यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं, अगर हाई बिल है तो उसको हम कह देंगे कि ये इनका हाई बिल है, यानी कि हाई मतलब टोटल बिल का मीडियन से ज्यादा, सेंटर से ज्यादा अगर किसी ने बिल दिया तो। सिर्फ बाइनरी क्लासिफिकेशन का सिर्फ आर्किटेक्चर मैं आपको दिखाने वाला हूँ। एक्स के अंदर हमारे पास है जी सिर्फ और सिर्फ हाई बिल और टोटल बिल के अलावा सारा कुछ, और वाई के अंदर सिर्फ और सिर्फ हमारे पास हाई बिल है। हाई बिल क्या है, हमने बाकायदा एक टिप्स के डेटा सेट के अंदर ही इसको ऐड कर लिया। अगर मैं आपको ये वाला कोड यहाँ पे रन करके दिखाऊं तो आपको ज्यादा समझ आ जाएगी। इसको मैं रन करता हूँ और यहाँ पे it will take a minute क्योंकि सारी की सारी लाइब्रेरीज जो हैं वो इंपोर्ट होती हैं। अब यहाँ पे अगर मैं आपको टिप्स का data दिखाऊं तो that looks something like this now. ये आप चेक कर सकते हैं। हाई बिल का एक नया कॉलम हमने ऐड किया है, जीरो एक वन है। हाई बिल वहां पे वन होगा जहां पे हमारे पास मीडियन से ज्यादा बिल है। टोटल बिल का, यानी कि ये बिल का हमने मीडियन निकाला which was tips dot describe अगर मैं करूं तो टोटल बिल का हमारे पास ये वाला मीन आता है, ठीक है, मीडियन होता है बिल्कुल उसका सेंटर, यानी कि आपका तकरीबन तकरीबन 50% data इस साइड पे होता है, 50% इस साइड पे होता है उसके, ठीक है। तो आप उस सेंटर से वो तकरीबन 17.89 के 79 के करीब करीब बनेगा। ऊपर वाली वैल्यू को वन कह दिया, नीचे वाली को जीरो। ये हमारे पास एक बाइनरी कॉलम बन जाता है ऐसे। हमने इस बाइनरी कॉलम को वाई रखा और बाकी सभी को एक्स रख लिया।
हमने टोटल बिल को बिल्कुल निकाल दिया क्योंकि बिल की बेस पे तो हम कर रहे हैं। एंड then हमने यहाँ पे सारा कुछ वैसे किया जो हम साइकिट लर्न में करते आए हैं, सिर्फ जो चेंज की हमने यहाँ पे इनपुट लेयर दी, एक हिडन लेयर यहाँ पे आ गई, दूसरी हिडन लेयर यहाँ पे, तीसरी हमने यहाँ पे हमने क्या कर दिया, सिंपली हमने वन न्यूरॉन ऐड किया। अब आप मुझे बताएं कि वन न्यूरॉन तो यहाँ पे ऐड हो गया, यहाँ पे फंक्शन कौन सा यूज कर सकते हैं हम इसके साथ बाइनरी क्लासिफिकेशन के अंदर? यहाँ पे कौन सा फंक्शन यूज होगा? सिग्मॉइड, ठीक है। लेकिन अगर मैं इसको रन करता हूं, ये तो ऐसे भी रन करके मेरे पास टेस्ट एक्यूरेसी 53.6 दे रहा है, it means it is working, लेकिन ये हमारे पास वैल्यूज जो है वो लीनियर एक्टिवेशन की दे रहा है, जो रेलू से पीछे वैल्यू आई है उसको एज इट इज दिखा रहा है। हमने यहाँ पे activation is equal to sigmoid लगाना है, या सिग्मॉइड सॉरी, ठीक है। लेट्स रन दिस, तो हमारे पास वैल्यू जो है वो फिर डिफरेंट आएगी। तो ये सिंपली एक आपका न्यूरल नेटवर्क रेडी हो गया based on the binary classification, ठीक है। ये चीज आपको मैंने असाइनमेंट के तौर पे भी दी थी और उस दिन भी करके दिखाई थी। देन हमारे पास मल्टी क्लास क्लासिफिकेशन है। अब मल्टी क्लास क्लासिफिकेशन के अंदर आपके पास ज्यादा वैल्यूज होनी चाहिए ना, एक से ज्यादा, दो से ज्यादा, सॉरी जीरो या वन से ज्यादा। फॉर एग्जाम्पल ये जो हमारा data है इसमें अगर मैं डे की बात करूं तो मल्टी क्लास क्लासिफिकेशन नहीं हो सकती इजीली। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं आपको data दिखाऊं, ये वाला टिप्स का data, इसको मैं टिप्स अंडरस्कोर वन कर देता हूं, tips underscore one dot head. अगर इस तरीके से किया जाए तो हमारे पास डे बनता है Sunday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, चार दिन बनते हैं। तो हम चार दिनों वाला यहाँ पे मल्टी क्लास क्लासिफिकेशन अब करने वाले हैं। बहुत सिंपल है, सेम उसी तरीके से मल्टी क्लास क्लासिफिकेशन चलेगी हमारी आर्टिफिशियल न्यूरल नेटवर्क की, जैसे बाइनरी चली है, लेकिन यहाँ पे हम वाई के अंदर डे रख देंगे, ठीक है, वाई के अंदर डे रख देंगे, बाकी सारा कुछ वैसे चल रहा है, कोडिंग भी इनकोडिंग भी वैसे है, यहाँ पे इनपुट लेयर भी वैसे चलनी है, रेलू यहाँ पे भी आप लगा सकते हैं। एंड देन वाई ट्रेन, यहाँ पे हमने यूनिक नंबर की शेप्स निकाल देनी, यानी कि कितने हमारे पास क्लासेस हैं, चार क्लासेस हैं, थर्सडे, फ्राइडे, सैटरडे, संडे, वो यहाँ पे आ गया, या चार आप खुद से लिख सकते हैं, डजेंट मैटर। यहाँ पे अगर आप चार भी लिखेंगे तो ये चल पड़ेगा। एंड देन आप सॉफ्ट मैक्स यूज करेंगे एज एन एक्टिवेशन फंक्शन, तो ये आपका मल्टी क्लास क्लासिफिकेशन का एल्गोरिथम बन जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप एल्गोरिथम को यूज करते हैं।
अब इनकोड करना जरूरी है, रीजन ये है कि आपकी एफिशिएंसी तेज होती है, वरना जब आप ज्यादा data पे काम करते हो तो एफिशिएंसी कम होगी। सेकेंडली, अक्सर औकात इंटीजर्स को ही वो चेक करता है या आपका जो डिस्क्रीट नंबर है उसको एज ए क्लास लेता है, ठीक है। बाद में आप उसके लेबल चेंज कर देते हैं। और मैंने स्टार्ट में एक्टिवेशन फंक्शन जब मैं पढ़ा रहा था आपको बताया कि कुछ लोग पैंट को पैंट कहते हैं, कुछ, कुछ पैंट को ट्राउजर कहते हैं, कुछ जीन्स कहते हैं। It's better to use a number, बाकी जो मर्जी कहते रहो उसे। तो इस वजह से इनकोड करना जरूरी है। डन जी, ये इस तरीके से हमारे पास, अ, वैल्यूज आ गई थी इसकी। फिर आप हिस्ट्री में रख के इसकी कर्व बना लेते हैं जो मैंने आपको उस दिन बना के भी दिखाई थी, ठीक है। हिस्ट्री के अंदर पूरे का मोड़ा मॉडल रखें, यानी कि ये हिस्ट्री है, इसके अंदर आप मॉडल को ट्रेन कर दें। ट्रेन करने के बाद उसको हर ईपॉक के ऊपर जो लॉस और एक्यूरेसी आती है उसका लाइन प्लॉट बना देते हैं आप। तो इस तरीके से ट्रेनिंग एंड वैलिडेशन लॉस आपके पास आ जाता है, ठीक है। सो ये हमारे पास दो ट्रेनिंग एंड वैलिडेशन लॉस आए हैं। इसको आज मैं आपको बताऊंगा भी कि ये लॉस आप कैसे चेक करते हैं और इन लॉस की कर्व्स कौन-कौन सी चीजें आपको बताती हैं, ठीक है। So don't worry about that. तो ये तो हो गया असाइनमेंट का काम जो आपका काम था, लेकिन, अ, जाहिर बात है, अ, उसको बताना भी जरूरी है आपको कि आपने क्या करना होता है। अब चलते हैं अपना CNN की तरफ। CNN क्या होता है, आप में से कितने लोगों को पता है कि CNN क्या है, या कभी आपने इस पे काम किया हो या कभी इसके बारे में सुना हो CNN के बारे में? नहीं भी सुना, नो इशू, आज हमने यही कुछ देखना है, लेकिन फिर भी अगर आपको पता है तो वो अच्छी बात है। चलें ठीक है, मैं ही बता देता हूँ ताकि इजी रहे काम हमारा। एक तो आपका न्यूज़ चैनल भी होता है CNN, ये वो वाला CNN नहीं है, this is related to artificial neural network. और CNN का मतलब है कॉन्वोल्यूशनल, कॉन्वोल्यूशनल, अगर मैं स्पेलिंग गलत ना लिखूं तो बेहतर है, Convolutional Neural Network. सबसे बड़ी चीज CNN इसको बोला जाता है या कॉन न्यूरल नेटवर्क भी बोला जाता है, कॉन when कॉन when when भी बोला जाता है। क्यों ये Convolutional Neural Network क्यों है, क्यों इसकी वजह से आ, हम डिफरेंट किस्म की कम्प्लेक्स data को रीड कर सकते हैं, कैसे रीड होता है और कौन-कौन से नेटवर्क्स इसके अंदर इन्वॉल्व होते हैं, आज हम वो देखने वाले हैं। आ, अब मेरी बात ज़रा गौर से सुनिएगा, क्योंकि काफ़ी चीज़ें, काफ़ी कॉन्सेप्ट मैंने आपको बताने हैं, इस वजह से मैं चैट ज़रा रोक रहा हूँ ताकि आप मेरे साथ रहें और हम इन चीज़ों को मिल के देख सकें। सबसे पहली चीज़ ये है कि convolutional neural network, CNN क्यों बोला जाता है, इसको हम एब्रीवेशन के तौर पे बोलते हैं और बहुत ज़्यादा यूज होता है। कब यूज होता है, कहाँ पे यूज होता है, इसको देखते हैं। सबसे पहला इसका यूज केस है इमेज क्लासिफिकेशन में, क्लासिफिकेशन और आइडेंटिफिकेशन। ठीक हो गया। इमेजेस, जब भी इमेजेस का data आता है वहां पे कौन CNN use होता है। मैं CNN इसे बोलूंगा ताकि हम कॉन्वोल्यूशनल कॉन्वोल्यूशनल ना करते फिरें। अब ये क्यों यूज होता है, इसकी वजह ये है, आपने पिछला न्यूरल नेटवर्क पढ़ा, वो कुछ इस तरीके से चलता था, हिडन लेयर्स आती थी और आपकी आउटपुट लेयर आती थी, तो इस तरीके से हर किसी का दूसरे के साथ कनेक्शन बन के और ये आगे आउटपुट में मूव करता था। ठीक है, यहां पे कुछ डिफरेंट चीज चलती है। This is somehow complex data set. कौन सा डेटा सेट? जब इमेज की बात आती है तो इमेज एक कम्प्लेक्स डेटा सेट है। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप इमेज की बात करें तो इमेज के अंदर आपके पास पिक्सल्स होते हैं। मैं यहाँ पे आपको एक इमेज बना के दिखाता हूँ, आपको समझ आ जाएगी। मैं बड़ी सिंपल सी इमेज बना के दिखाता हूँ। तो ये एक दो तीन इस साइड पे, एक दो तीन इस साइड पे, इसको थ्री बाय थ्री हम पिक्सल्स कह सकते हैं। मतलब तीन पिक्सल इस तरीके से, तीन उस तरीके से हमारे पास पिक्सल्स बन गए। सिंपल मैं आपको एग्जांपल दे रहा हूँ कि एक छोटे टुकड़ों में अगर डिवाइड किया जाए तो हर पिक्सल आपको कोई वैल्यू देता है और उस वैल्यू के बेस पे हम सारा कुछ देखते हैं। बट फॉर now ये एक हमारे पास थ्री बाय थ्री का एक सेट आ गया data का। हर एक डब्बा एक इमेज का ये एक पिक्सल को शो करता है और हर एक पिक्सल अपनी स्पेसिफिक वैल्यू रखता है। ठीक है, तो हमारे पास हर एक पिक्सल की एक वैल्यू आनी स्टार्ट हो जाती है। जब हम पिक्सल को देखते हैं, ये तो सिंपल हमें पता चल गया कि इमेज का ये वाली मेजरमेंट है, ठीक है, और इसमें पिक्सल यहां से स्टार्ट होता है, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस ग्यारह बारह जितने भी चलते हैं, सो ऑन सो फोर्थ वो चलते जाते हैं। Then हमारे पास एक और डायमेंशन होती है which is called colour. ठीक है, अगर आपके पास तीन कलर होंगे तो आर जी बी होगा, तो इसके साथ ही मल्टीप्लाइड बाय थ्री आ जाएगा और, ठीक है, सो ये डायमेंशन जो होगी ये हमारे पास एक कलर्ड इमेज की हो जाएगी। इसका मतलब ये है जब हम convolutional neural network को देखते हैं तो ये सिंपल data नहीं है कि एक्स वाई की फॉर्म में आपके पास data है और आप इसको सिंपली मूव करते जाएंगे आगे। यूजुअली क्या होता है, हर एक पिक्सल रीड किया जाता है, रीड करने के बाद उसकी डॉट प्रोडक्ट बनाई जाती है, उसके अंदर फिल्टर्स यूज होते हैं। क्या चीजें होती हैं मैं अभी आपको बताता हूँ। फिल्टर्स यूज होने के साथ साथ आप उसके अंदर सारे का सारा data देखते हैं। मिसाल के तौर पे अक्सर औकात आपने देखा होगा कि बचपन में हम ऐसे काम करते थे, दस डालो, दस डाल दिए, तीन डालो, तीन डाल के ऊपर से नीचे मिला दो, ये इंसान बन गया। ऐसे होता था ना। या अक्सर औकात आप छोटी छोटी ड्राइंग करते हैं, यानी कि आउटलाइन ड्रॉ करते हैं, आउटलाइन वगैरह, और आपके पास कुछ शक्ल सी बन जाती है। इसको इमेजेस के किनारे बोला जाता है, किनारे, इमेजेस के किनारे, ठीक है, समझ रहे हैं बात को? किनारे याद रखिएगा लफ्ज। दूसरी चीज पे आते हैं। अब जब एक इमेज बनती है तो क्या होता है, मैं आपको छोटी सी एग्जांपल यहाँ पे दिखाता हूँ इमेज की, और आपको समझ आ जाएगी कि किस तरीके से हमारे पिक्सल्स जो हैं हमें शो करते हैं कि वैल्यू क्या बन रही है। ये यहाँ पे आप समझेंगे मल्टी पिक्सल एक हमारे पास इमेज है, दस बाय दस, बीस बाय बीस, जो भी आपने लगानी है आप लगा सकते हैं। मैं यहाँ पे मोटे पेन के साथ यहाँ पे लिखता हूं थ्री, ठीक है, ये मैंने तीन लिख दिया। अब आप अगर इसी इमेज को डिवाइड करें डिफरेंट हिस्सों में, मैं यहां पे इसको हिस्सों में डिवाइड करता हूं। ये थ्री जो आपको लिखा आ रहा है ये किस बेस पे आ रहा है उसको मैं थ्योरी आपको बता दूं, फिर आगे आसानी हो जाएगी। ये हम इसको पिक्सल्स में अगर डिवाइड करें, जो हमारी इमेज के ओरिजिनल पिक्सल्स हैं, मैं उसकी बात कर रहा हूँ। ये ये ड्रॉ तो मैं खुद ही कर रहा हूँ, सारी बात है, लेकिन जस्ट टू शो you कि इस तरीके से आपके पिक्सल्स जो हैं वो लाइट अप करते हैं, फिर आपको वैल्यूज देते हैं, और हम उन वैल्यूज को देखते हैं कि उस वैल्यू के अंदर क्या चीज़ आ रही है। ठीक हो गया जी। ये इस तरीके से हमारे पास पिक्सल्स के अंदर तीन लिखा आ गया। अब जहां पे कुछ नहीं होगा वहां पे जीरो आता रहेगा, जहां पे कोई भी क्रॉस नहीं कर रही चीज, ठीक है, यहां पे zero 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 इस तरीके से आ गया, मतलब कुछ भी लाइट अप नहीं किया, ठीक है। ये पिक्सल्स कुछ भी लाइट अप नहीं कर रहे, कुछ भी आपको प्रिंट करके नहीं दिखा रहे। ये जितने भी मैं जीरो जीरो वाले कर रहा हूँ, जीरो का कभी छह बन जाए तो सॉरी फॉर that, लेकिन मैं जीरो ही लिख रहा हूँ यहाँ पे। अच्छा, कोई रह तो नहीं गया ना खाना हमारे पास? बिल्कुल ठीक है। अब जहां पे तीन की कुछ वैल्यूज आ रही है वहां पे पिक्सल हाईलाइट करेगा कुछ वैल्यूज, ठीक है। फॉर एग्जांपल यहां पे आ रही है जी छह, मैं एग्जांपल दे रहा हूं सिर्फ, सात, नौ, तीन, दस, पंद्रह, बीस, ग्यारह, बारह, तीन, और यहाँ पे आ रही है दो, यहाँ पे लगा दें आप बारह, यहाँ पे लगा दें सोलह, आठ, नौ, दस ऊपर नीचे दोनों तरफ से आगे, और ये आप लगा दें पंद्रह। तो आप चेक करें आपके पास हर एक पिक्सल की वैल्यू आ गई। इमेजेस इस, इस तरीके से होती हैं। ये तो बड़ी सिंपल मैंने हैंड रिटन डिजिट की आपको इमेज दिखाई है। टोटल इमेज आप जितनी भी लगाएं वहां पे हर पिक्सल कोई आपको वैल्यू दे रहा होता है। वो वैल्यू किस चीज की दे रहा होता है? अगर आपकी एक कलर्ड इमेज है तो अब आपको याद होगा मैंने जो आपको computer vision की थ्योरी पढ़ाई थी, आपके पास वैल्यूज आती है आरजीबी की। एक पिक्सल आरजीबी, आरजीबी की वैल्यूज बिट्स पे डिपेंड करती है, याद है कि नहीं? दो सौ पचपन तक एक की वैल्यू होती है ना। एट बिट की अगर हम बात करें, स्लाइड याद करें, एट बिट की जब हम बात करते हैं तो वैल्यू जीरो से दो सौ पचपन होगी रेड की, जीरो से दो सौ पचपन होगी ग्रीन की, जीरो से दो सौ पचपन होगी ब्लू की। इनको हम प्राइमरी कलर्स भी कह सकते हैं फॉर now. यानी कि रेड का मिक्सचर, रेड अगर हमारे पास एक सौ पंद्रह है, ग्रीन हमारे पास एक सौ एक है, ब्लू हमारे पास पचहत्तर है। जरा इंटरनेट पे चेक करें आरजीबी की ये तीन वैल्यूज लिख के आपके पास कौन सा कलर आता है, एक सौ पंद्रह, एक सौ एक और पचहत्तर। एक सौ पंद्रह, एक सौ एक, पचहत्तर। आरजीबी कलर जनरेटर ओपन कर लीजिएगा और वहां पे इसकी वैल्यू लिखिएगा। जब आप आरजीबी कलर जनरेटर पे जाते हैं ना तो कुछ इस तरीके से वो काम करता है। यहाँ पे मैंने पहला गया आरजीबी कलर जनरेटर, इस पे गया तो मैंने तीन वैल्यूज यहाँ पे लिखनी है जो मैंने लिखी हुई थी जनाब, एक सौ पंद्रह, एक सौ एक और पचहत्तर। यहाँ पे मैं लिखता हूँ एक सौ पंद्रह होगी, एक सौ एक होगी और पचहत्तर। तो आपके पास तकरीबन सभी के पास यही कलर आया होगा, राइट? ऐसे ही है। अब ये यूनिवर्सल लैंग्वेज है कलर्स की, आरजीबी की बेस पे। अगर यही वैल्यू सी एम वाई के की होती तो हम अगर उसको लिखें C M Y K generator, C M Y K colour picker लिख लेते हैं। तो यहां पे आप क्या करेंगे, सी एम वाई के यानी कि cyan, magenta, yellow and black, चार वैल्यूज आप देते हैं।
एच एस बी डिफरेंट है, एच एस एल डिफरेंट है। तो ये चार कलर की टाइप्स होती हैं जो कलर्स मिलके बनाते हैं आपके पिक्सल्स जो थ्रो करते हैं ना कलर स्क्रीन के ऊपर। वो इमेजेस को रीड करने के लिए पहले ये समझना जरूरी है कि इमेजेस बनती कैसे हैं। बनने का पता चल गया तो रिवर्स इंजीनियरिंग लग गई। टेंसर फ्लो इमेज एनालिसिस में convolutional neural network सारी की सारी रिवर्स इंजीनियरिंग चला रहे होते हैं। जो आप एक तस्वीर देते हैं वो उसको पिक्सल्स में डिवाइड करते हैं, डिवाइड करने के बाद हर पिक्सल की वैल्यू आपको फाइंड आउट करके दे देते हैं। ठीक है जी, तो यहाँ पे आपके पास ये कलर आ गया। क्योंकि मैंने ग्रीन कलर से लिखा है, मैं ग्रीन पे क्लिक करूंगा तो आपके पास ग्रीन की भी वैल्यूज आ जाएंगी। ग्रीन की वैल्यू 0, 255 एंड 128, अगर आप गौर करें यहाँ पे नीचे रेड, ग्रीन एंड ब्लू आ रही है नीचे वैल्यूज। हर एक कलर की आरजीबी की वैल्यू है और साथ में ये वाला कोड है, this code is called hex codes. ठीक है, ये कोड आप जब कभी आप अपनी मर्जी के कलर्स के ग्राफ बनाना चाहें ना तो वहां पे डेटा विजुअलाइजेशन में यूज कर सकते हैं। फॉर नाउ आपको कलर की समझ आ गई, ठीक हो गया। तस्वीर सिर्फ कलर से मिलके नहीं बनती, एंड आई एम होपफुल कि आपको ये पता है। ठीक है, तस्वीरें सिर्फ कलर से मिलके नहीं बनती। मैंने आपको पहले एक बात बताई, किनारे। ठीक है, अब क्या होगा, एक तो वैल्यूज इग्नाइट कर दी उसने, जहां जहां पे वैल्यूज इग्नाइट की साथ साथ फिर आपको किनारे भी फाइंड आउट करने पड़ने हैं। उसके किनारे ही तो शेप बताते हैं ना, आउटलाइन कि क्या बना हुआ है। वो मेरी मिसाल फिर दोबारा हर जगह फिट बैठ जाती है, बिल्ली बनेगी, भालू बनेगा, शेर बनेगा, चीता बनेगा, हाथी बनेगा। अगर आपको उनके किनारे पता हो तो आप उनका बता सकते हैं कि ये, ठीक है। इंसान की अगर आउटलेट, आउटलुक हमें पता चल जाए कि इस तरीके से नाक होता है, मेरी ड्राइंग बहुत बुरी है, सॉरी फॉर दैट, लेकिन आपको आउटलाइन पता हो तो बीच में कलर्स भर सकते हैं ना। सो कलर्स और किनारे मिलके दो चीजें बनाते हैं ना। बचपन में याद करें जब आपने आम, केला, सेब, माल्टा वगैरह बनाए होंगे, उसमें कलर भरे होंगे, तो पहले आउटलाइन बनती थी, फिर बीच में कलर्स होते थे। सो इन दोनों चीजों की बेस पे मिलके आपकी वैल्यूज बनती हैं। अब पिक्सल्स के साथ साथ आप किनारे भी देखते हैं। सो किनारों के लिए दो चीजें इंपॉर्टेंट है convolutional neural network के अंदर। पहली चीज ये है कि जब आपके पास पिक्सल्स की वैल्यूज आ गई ना, that's enough for you to read. ठीक है, आपके पास पिक्सल की वैल्यूज आ रही हैं, हर एक पिक्सल की वैल्यू आ रही है। आप क्या करते हैं, अब पिक्सल्स के अंदर अपने फिल्टर्स डिसाइड करते हैं। मैं अब यकीन माने बेसिक मैथमेटिक्स में सारी नहीं पढ़ा सकता, लेकिन एक डॉट प्रोडक्ट के नाम से एक चीज है। डॉट प्रोडक्ट क्या होती है? Dot product is a product of two matrices. अगर आप उसको सिंपली बात करें तो दो मैट्रिक्स का अगर प्रोडक्ट देखा जाए, पहले एक मैट्रिक को लीनियर में तोड़ा जाता है, फिर दूसरे को, फिर उनको मल्टीप्लाई करके जमा किया जाता है, उसको हम डॉट प्रोडक्ट कहते हैं। तो यहां पे क्या होता है, आप अपनी डॉट प्रोडक्ट को लिखते जाते हैं फिल्टर के साथ ऐड करने के बाद। तो आपका ये एक मैट्रिक्स है पूरी इमेज का, ठीक है। अब इसके ऊपर एक विंडो फिरती है, एक विंडो फिरती है। मैं विंडो को बोलता हूं कर्नल साइज, जिसको हम फिल्टर बोलते हैं, ठीक है। मैं कहता हूं कि ये वाला नहीं, मैं बल्कि कलर डिफरेंट बना लेता हूं ताकि आपको नजर भी आए। रेड कलर को मैं बड़ा कर लेता हूं, बल्कि रेड भी नहीं, कोई और लेते हैं, ग्रीन ले लेते हैं। मैं कहता हूं थ्री बाय थ्री का विंडो साइज बनाओ, ठीक है। अब इसको, ये जो आपके पास एक वेक्टर, सॉरी एक मैट्रिक्स आ रहा है थ्री बाय थ्री का, इसकी वैल्यूज पकड़ो, यहां पे लिखो फॉर एग्जांपल zero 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 six zero, ठीक हो गया, यहां तक समझ आ गई आपको। फिर आप इस वैल्यू को डॉट प्रोडक्ट के साथ कन्वर्ट करने के बाद आप एक नया पूरे का पूरा मैट्रिक्स बनाते हैं। जिस तरह ये बना हुआ है ना पूरा खाना हाई डायमेंशन का, इसी तरीके से एक लो डायमेंशन का आपका data बनता है। आप इसी चीज को फॉर एग्जांपल आप इन डॉट प्रोडक्ट्स को फिल करते जाते हो और आपके पास एक नया तीन लिखा हुआ ही खाना बनता है उसी तरीके से, और वैल्यूज डिफरेंट होती हैं हर खाने की, ठीक है। कहीं पे माइनस वन, किसी पे जीरो, कहीं पे सिक्स, कहीं पे नाइन। सो वो किस बेस पे डिपेंड करता है, वो आपकी डॉट प्रोडक्ट यहाँ पे फिट होती है बेस्ड ऑन द फिल्टर्स, ठीक है। तो अगर आपको डॉट प्रोडक्ट का नहीं पता, उसकी मैं छोटी सी एग्जांपल आपको दे देता हूँ कि हमारे पास दो अगर मैट्रिक्स हैं, मैं यहाँ पे साइड पे बता देता हूँ, हमारे पास दो मैट्रिक्स हैं, ये है जी दस, ग्यारह, बारह, तीन, चार, पाँच, दो, तीन, पाँच। ये है जी हमारे पास एक matrix, A is equal to this, B is equal to, अगर मैं इसको करूं जी दो तीन जीरो तीन चार जीरो पाँच छः जीरो। अब इनकी मैंने डॉट प्रोडक्ट बनानी, ठीक है। तो हमने सबसे पहले क्या करना है, हमने इनको कन्वर्ट करना है लीनियर इमेज के अंदर या लीनियर वेक्टर के अंदर। इसको हम बोलते हैं फ्लैट करना, एक मैट्रिक्स को फ्लैट करना बोलते हैं, flatten, flatten vectors. Flatten vectors के अंदर हम इसे कन्वर्ट करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, यहां पे देखिएगा ए इज इक्वल टू, अब हमने इसको इस तरीके से लिखना है दस कॉमा ग्यारह बारह तीन चार पांच दो तीन एंड पांच। ये हो गया हमारा ए। अब हम बी लिखते हैं इसी तरीके से, हमारे पास आएगा जनाब बी आएगा इस तरीके से दो तीन जीरो तीन चार जीरो पांच छः जीरो। ये सिंपल मैट्रिक्स जो होते हैं ना, कालब जिसे हम बोलते हैं, ये उसकी बेस पे सारा कुछ चल रहा है। जैसे हमने बचपन में ये कह के छोड़ दिया गया है कितने यूज होने, तो वो यहाँ पे मैट्रिक्स इमेज के पिक्सल्स के अंदर काउंट और डॉट प्रोडक्ट बनाने के लिए यूज होते हैं और बड़े हैवी किस्म के यूज होते हैं। सो, आपने इन दोनों को लिख लिया, लिखने के बाद आपने इनकी डॉट प्रोडक्ट बनानी है। अब डॉट प्रोडक्ट कैसे बनेगी इनकी? हाँ जी, एनी आइडिया? मैं चैट यहाँ पे ओपन करता हूँ, यहाँ पे इंजीनियर्स भी बैठे हुए हैं तो उनकी भी खिदमत लेनी चाहिए। डॉट प्रोडक्ट, इनकी डॉट प्रोडक्ट कैसे बनेगी जी? दस दो बार बीस जमा ग्यारह तीन बार तैंतीस जमा बारह जीरो बार जीरो, तीन तीन बार नौ, चार चार बार सोलह, ये जमा आना है यहाँ पे सॉरी, और पाँच जीरो बार जीरो, दो पाँच बार दस एंड तीन छह बार अठारह एंड जीरो। इसको अगर हम जमा करें तो हमारी डॉट प्रोडक्ट की वैल्यू हमारे पास आ जाएगी, ठीक है। So this is how you make. अब जारी बात है जो मैट्रिक्स मैंने इतने बड़े बड़े बनाए थे उनकी वैल्यू भी बड़ी होनी है। एट the end हमारे पास डॉट प्रोडक्ट इसकी बहुत बड़ी डिफरेंट आएगी, ठीक है। सो, जब हमारे पास जीरो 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 की वैल्यू है तो हमारे पास यहाँ पे भी तो उतनी डॉट प्रोडक्ट आनी ना जो इस मैट्रिक्स के अंदर है। पहला मैट्रिक्स तो हो गया ये वाला विंडो हमारे पास जो हुई है, ठीक है। इसको बोलते हैं हमारा साइज ऑफ कर्नल, कि कितनी विंडो रखनी है आपने। तो ये Convolutional Neural Network के पहली जो हमारे पास लेयर होगी उसके अंदर, हिडन लेयर के अंदर हम ये चीज ऐड करने वाले हैं, कर्नल का साइज। अब इसके अलावा भी कुछ चीजें होती हैं इसके अंदर, उनको भी साथ साथ देखते हैं। डॉट प्रोडक्ट आपको समझ आ गई कि डॉट प्रोडक्ट कैसे होती है। इससे ये होता है कि एक बड़े मैट्रिक्स से छोटे मैट्रिक्स में कन्वर्ट हो जाती है चीज, फिर अगले में, फिर अगले में, फिर ये विंडो इधर को मूव करती है, मतलब यहाँ पे पहले को छोड़ के अब दूसरे पे आएगी, फ्रॉम here to here, फिर ये तीसरे पे आएगी। तो ये विंडो ऐसे मूव करेगी आगे को और उसकी डॉट प्रोडक्ट बनती जाएगी आहिस्ता आहिस्ता। एंड एट द एंड हमारे पास एक फिल्टर वेक्टर होता है जिसकी बेस पे हमारी ये मल्टीप्लिकेशन उसके साथ मल्टीप्लाई हो रही होती है। For example this one is being multiplied to a factorial, sorry factorial मैं कह रहा हूँ, टू बाई थ्री या थ्री बाई थ्री का मैट्रिक्स पहले से हमने डिजाइन किया होता है, ठीक है, जिसको हम वेट्स का मैट्रिक्स बोलते हैं। समझ आ गई बात की? अब यहाँ पे ये दो मैट्रिक्स आपस में मल्टीप्लिकेशन होती है इनकी और कन्वोल्यूशनल लेयर बनती जाती है, ठीक है, पहली बनी फिर दूसरी फिर तीसरी। एट the end हम क्या करते हैं, इन सभी को तोड़ के एक लीनियर वेक्टर में ले आते हैं और वो लीनियर वेक्टर हमें बाद में एक एक्टिवेशन फंक्शन के साथ मिल के हमें नॉन लीनियर रिजल्ट दे देता है। ये पूरा इसका मेथड होता है। मतलब स्टार्टिंग फ्रॉम एन इमेज आप पिक्सल्स की वैल्यू देखते हैं, उनकी डायमेंशन को लो करते जाते हैं, आहिस्ता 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 एट the end आपके पास लीनियर वेक्टर की फॉर्म में चीज आ जाती है जिसको हम फ्लैटन लेयर बोलते हैं। फ्लैटन लेयर का मतलब ही ये है कि लीनियर वेक्टर में चीज को ले आना। वो लीनियर वेक्टर हमारे पास एक क्वांटिटी देता है हमें, फिर एक्टिवेशन फंक्शन उस क्वांटिटी को दोबारा से हमें किसी इमेज के अंदर ट्रांसफॉर्म करने की बातें बताता है कि ठीक है जी, ये डॉग की इमेज है, ये फलां चीज़ की इमेज है, ये फलां चीज़ की इमेज है। सो एट द एंड हमारे पास इस तरीके से एक Convolutional Neural Network जो है वो बन जाता है। अब इसके की कंपोनेंट तो काफ़ी हैं, लेकिन मैं डायरेक्टली आपको सिंपली एक बात बता देता हूँ कि ये अनस्ट्रक्चर्ड data पे बहुत ज़बरदस्त चलता है इमेजेस के ऊपर, ठीक है। और इसके बाद यहाँ पे फीचर्स जो हैं, बड़ी इंटरेस्टिंग बात है। आपने सोचा होगा कि फीचर होंगे एक्स वाई, यहाँ पे हर पिक्सल की वैल्यू आपका फीचर है, हर एक पिक्सल की value is treated as features. मतलब ये आप एक भी पिक्सल को खा गए, आपका एक फीचर गया। देन आपके पास फीचर एक्सट्रैक्ट कैसे होते हैं, आपको समझ तो आ ही गई है, ऑटोमेटिकली एक्सट्रैक्ट होते हैं based on the convolutional layer. अच्छा, आप फिर इटरेशन भी तो कर रहे हैं ना, वैल्यूज को बार बार चेक कर रहे हैं, और इसके अंदर बाकायदा जो मेन चीज हमारे पास काउंट होती है वो होता है आपका विंडो का साइज, वो जो मैट्रिक्स का है, कैसे वो आगे मूव कर रहे हैं, ठीक है, और कितने नंबर ऑफ फिल्टर्स हैं आपके, कितने के साथ मल्टीप्लाई होके आगे जाता है। अच्छा, इमेजेस का आपको पता चल गया। नाउ ये किस किस जगह पे यूज होता है। सबसे पहली चीज इमेज क्लासिफिकेशन मैंने आपको बता दी, अभी इसको ड्रॉ करके हमने और भी डिटेल में पढ़ना है। So I am just giving you an idea कि किस जगह पे यूज होगा इमेज क्लासिफिकेशन फॉर श्योर। दूसरा ऑब्जेक्ट डिटेक्शन, मिसाल के तौर पे टेस्ला के अंदर मैंने आपको बताया कि वो इमेजेस के थ्रू ऑब्जेक्ट को डिटेक्ट कर लेते हैं। वो क्या होता है, आपके पास एक तस्वीर आई है, उसके पिक्सल ही काउंट हो रहे हैं ना कि क्या वैल्यू दे रहे हैं, और हर एक इमेज की पिक्सल्स के अंदर वैल्यू डिफरेंट होगी। चले मैं मिसाल देता हूं, यहां पे मेरी ही तस्वीर हो, मैंने ब्लैक कलर की शर्ट पहनी है, इस तस्वीर के पिक्सल डिफरेंट होंगे। जरा सा भी मैं मुंह इधर करूंगा पिक्सल और वेक्टर चेंज नहीं हो जाएंगे due to the matrix values. जिस खाने में पहले जीरो या वन आ रहा था वहां पे अब जीरो आ रहा होगा। So if I go this side, बेशक मैं वही रहूंगा, लेकिन एट द एंड मेरे पास क्या हो रहा है, मेरी इमेज के पूरी की पूरी क्लासिफिकेशन फीचर चेंज हो चुके हैं। चलो एक और बात आपको बताता हूँ, अगर मेरी शर्ट का कलर चेंज हो जाए so what will happen, RGB की वैल्यूज चेंज हो जाएंगी। अगर कलर इमेजेस की बात करें तो आरजीबी की वैल्यूज की बेस पे सारा कुछ हो जाएगा। एट द एंड फिर पता कैसे चलेगा कि ये हमारी है?
किनारों से। जो मैं बार बार किनारों की बात कर रहा हूं ना, उसको एजेस बोलते हैं। और इसके ऊपर बेबहा एल्गोरिथम्स मौजूद हैं एज डिटेक्शन की बेस पे। Edge detection is one of the most important things in image classification, computer vision. और एज डिटेक्शन अच्छे तरीके से हो जाए तो सब कुछ बेहतरीन तरीके से चलता है। अगर एज डिटेक्ट ना हो पाया तो काम खराब है। अब क्या होता है, यही जो मैंने तीन लिखा था ना, जब मैंने अपने फिल्टर और बार बार चीजों की ये विंडो जो मैं मूव करवा रहा था, इसको मूव करना है ना, इसके साथ साथ मेरे पास कुछ वैल्यूज ऐसी आनी हैं जिन्होंने ये सिर्फ एज को डिटेक्ट करना है, कुछ वैल्यूज ने सिर्फ ये वाले एज को डिटेक्ट करना है, कुछ ने सिर्फ ये वाले एज को डिटेक्ट करना है। क्योंकि हमने ये विंडो एक दफा तो गुजार दी, अगर यही मेरे इस विंडो के नंबर हुए पांच, तो ये विंडो पांच दफा डिफरेंट साइज की होगी और डिफरेंट जगहों से गुजरेगी। ठीक है, पहले ये राइट साइड पे गुजर रही है, फिर ऊपर से नीचे गुजर रही है, उसकी वैल्यूज डॉट प्रोडक्ट की डिफरेंट होगी। अगर राइट टू लेफ्ट चल रही है तो उसकी डॉट प्रोडक्ट की वैल्यू डिफरेंट होगी। ठीक है, समझ रहे हैं ना बात को? ये जो हमारे पास डॉट प्रोडक्ट, ये जब मैट्रिक्स यहाँ पे मूव कर रहा था इस साइड पे, इस तरीके से यहाँ पे आया, फिर यहाँ से आया, फिर यहाँ पे जाएगा, इसकी वैल्यू डिफरेंट होगी। जब ये ऊपर से नीचे मूव करना स्टार्ट करेगा इसकी वैल्यू डिफरेंट हो जाएगी। तो हर एक की तरफ मूवमेंट आपको डिफरेंट एजेस देती है और वो एजेस मिलके एक तस्वीर बनाते हैं। कलर की वैल्यूज तो होती हैं, लेकिन वो एजेस जो हैं वो ज्यादा शाइन ब्राइट होके आपकी तस्वीर बनाते हैं और एट the end आपके पास ऑब्जेक्ट डिटेक्ट हो जाता है। फेशियल रिकग्निशन भी ऐसे ही होती है। फिर एनएलपी के अंदर भी ये चीज यूज हो सकती है, क्योंकि आप अपने data को वेक्टर्स के अंदर कन्वर्ट करके उसको भी रीड कर सकते हैं। और फिर मेडिकल इमेज एनालिसिस में CNN का बहुत बड़ा यूज हो रहा है आजकल। क्यों? क्योंकि वहां पे आपको पता है एक्सरे की इमेजेस कैसी आती हैं, आम बंदे को तो पता ही नहीं चलता एक्सरे में क्या चल रहा है, तो डॉक्टरों को कैसे पता चल जाता है? Because, because they know the patterns कि कहाँ पे पैटर्न है, किस जगह पे क्या हो रहा है। अक्सर औकात होता है ना, अल्लाह ना करे किसी का कोई रिलेटिव बीमार हो जाए और आपके नाम के साथ डॉक्टर लग रहा हो, बेशक तो उसी data science से पीएचडी हो, तो वो आपको एक्सरे पकड़ के दिखा रहे होते हैं अक्सर औकात। तो आप क्या देखते हैं, आप सिर्फ अंदाजा ही लगा सकते हैं कि क्या चल रहा है, एट the end हमें पता भी कुछ नहीं होता। तो इसी वजह से अगर आप एज डिटेक्शन करना जान जाएं तो एक्सरे के अंदर तो ब्लैक एंड व्हाइट कलर्स ही है ना एट the end, आपने तो एज डिटेक्ट करके बताना ना क्या चल रहा है। कलर्ड एक्सरे तो जारी बात है वो एक नई चीज है, but for now colour ultrasound sorry. तो इस तरह की जो भी टेक्निक है मेडिकल इमेजेस की, एमआरआई हो गई, बड़ी बड़ी टेक्निक्स जो हैं, वहां पे ये CNN की बेस पे आपका पर पिक्सल की बेस पे सारी चीज चल रही होती है। और उन्होंने इसी वजह से स्टैंडर्ड बनाया होता है कि जब भी कोई एमआरआई करे उसकी रेशो ये होनी चाहिए, और साथ में नीचे उन्होंने पिक्सल काउंट भी दिया होता है। So these are the things which can help you to develop a kind of CNN network. अब एक्टिवेशन फंक्शन की बात करते हैं।
रेलू जो है इफेक्टिव, सबसे इफेक्टिव ये, ये फंक्शन है इसके लिए, इमेज एनालिसिस के लिए। रेलू, हिडन लेयर्स की मैं बात कर रहा हूँ, रेक्टिफाइड लीनियर यूनिट। रेलू तो मैं पंजाबी हूँ तो इस वजह से रेलू निकल रहा है मुंह से, रेल्यू है ये, रेल्यू, यू नो थोड़ा सा बर्गर होना चाहिए आपको इसके लिए, ReLU. And at the end then sigmoid function है। अगर आपकी वैल्यू जीरो और वन के दरमियान आपने, अ, सेट करनी है तो आप सिग्मॉइड को यूज कर सकते हैं। यूजुअली ये ब्लैक एंड वाइट इमेजेस के लिए मोस्ट प्रोबेबिलिटी है इसकी, आप यूज कर सकते हैं। टेन एच को भी यूज कर सकते हैं, सॉफ्ट मैक्स को भी यूज कर सकते हैं, बट यू शुड नो कि कहाँ पे कौन सा होना है। आपको सारी प्रॉपर्टीज का पता है एक्टिवेशन फंक्शन का, तो आपने जब प्रिडिक्शन में जाना है देन वी विल सी कि कौन सा हम यूज करेंगे। मेरे ख्याल से इसको डायरेक्टली पहले हम रन करते हैं और फिर देखते हैं कि जी किस तरीके से हमारा CNN नेटवर्क जो है वो चलता है। Just a minute.